नमस्कार दोस्तों, the Exam Hacker चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज किसी वीडियो लेक्चर में हम लोग फ्लड या बाढ़ से रिलेटेड जो कॉन्सेप्ट है उसको यहाँ पे हम लोग डिस्कस कर, करने वाले हैं। दोस्तों ये फ्लड जो टॉपिक है वो आप इन्वायरमेंटल जो Geography है, फिजिकल Geography का लास्ट सेक्शन, उससे आप इस टॉपिक को आप रिलेट कर सकते हैं। और फ्लड से ही दोस्तों 2019 में UPSC ने पेपर वन में एक क्वेश्चन पूछा था, फ्लड से रिलेटेड था। तो सबसे पहले हम लोग क्वेश्चन को पढ़ लेते हैं, एक बार रीड कर लेते हैं, इसके बाद हम लोग देखेंगे आज की इस वीडियो में क्या-क्या डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों 2019 में UPSC ने पूछा था कि the impact of flood on life and property can be most effectively reduced by hazard mapping, comment करना है। संकट मानचित्र के द्वारा जान व माल पर बाढ़ों के प्रभाव को सर्वाधिक प्रभावी रूप से कम किया जा सकता है, टिप्पणी कीजिए। यहाँ पे दोस्तों 15 नंबर का क्वेश्चन है, इसमें आपसे पूछा है कि हैजार्ड जो मैपिंग होती है उसके द्वारा फ्लड के इम्पैक्ट को कम किया जा सकता है, उसको यहाँ पे कमेंट करना है। तो दोस्तों इसी क्वेश्चन को रेफरेंस मानकर आज हम लोग क्या-क्या डिस्कस करेंगे। आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कि फ्लड होती क्या है, उसके लिए क्या-क्या रीजंस रिस्पॉन्सिबल है फ्लड होने का, फिर इम्पैक्ट देखेंगे फ्लड का क्या-क्या इम्पैक्ट होती है, फिर hazard mapping होती क्या है, Flood Hazard Mapping क्या होती है और Flood Hazard Mapping से क्या-क्या बेनिफिट होती है, कैसे हम लाइफ और इकोनॉमिक जो लॉसेस होती हैं फ्लड से उसको रिड्यूस कर सकते हैं hazard mapping की सहायता से। तो आज के वीडियो में हम लोग काफ़ी कुछ फ्लड से रिलेटेड यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आप बताओ फ्लड होती क्या है। हाँ, फ्लड इस, आ, फ्लड को बाढ़ भी बोलते हैं। दोस्तों बाढ़ क्या होती है कि जब मान लो बारिश हुई या साइक्लोन आए या डैम का ब्रस्ट हुआ, डैम का फूटना हुआ, या किसी भी तरह से, या मान लो ओशियनिक कोई स्टॉर्म्स आया, उसकी वजह से क्या होती है कि वाटर लॉगिंग हो जाती है या लैंड किसी भी एरिया में एक सबमर्ज हो जाता है, वहाँ पे वाटर लॉगिंग हो जाती है, उसी को बोलते हैं फ्लड। यानी कि ओवरफ्लो ऑफ वाटर को फ्लड कहा जाता है। जब किसी पर्टिकुलर एरिया में एरिया सबमर्ज हो जाती है उसको फ्लड बोलते हैं। ठीक है, तो फ्लड क्या होती है? वो फ्लड होती है कि सबमर्जेंस ऑफ एरिया किसके द्वारा, ओवरफ्लो ऑफ वाटर के द्वारा सबमर्जेंस होती है, उसको फ्लड बोलते हैं। देखो फ्लड अभी हम लोग को पता हो गया। इंडिया में क्या होती है, इंडिया में फ्लड एक मेजर हैजार्ड है। ठीक है, हैजार्ड में बहुत सारे हैजार्ड हैं, कौन कौन से, जैसे मान लो अर्थक्वेक आती है, लैंडस्लाइड आती है और आ, और क्या सुनामीज आते हैं, ठीक है, ये तो सारे हजार्ड हैं। इसके अलावा फ्लड भी एक मेजर हजार्ड है यहाँ पे। क्यों? क्योंकि फ्लड के द्वारा यहाँ पे आप देखोगे बहुत ही जान माल की हानि होती है ईयरली, यानी हर साल बहुत ज़्यादा हानि होती है। उसके रीजंस क्या क्या रिस्पॉन्सिबल हैं? पहला तो मान लो देखो क्लाइमेट चेंज है। क्लाइमेट चेंज कैसे रिस्पॉन्सिबल है? क्लाइमेट चेंज से क्या होती है कि मानसून, इंडिया क्या है, मानसून, इंडिया में सीजन मानसून पाया जाता है, तो मानसून में अनसर्टेनिटी आती है। कभी बहुत ज़्यादा बारिश होती है किसी पर्टिकुलर यानी कि बहुत ही स्मॉल ड्यूरेशन में बहुत ज़्यादा बारिश होगी, तो बहुत ज़्यादा बारिश होगी तो क्या होगा, वहाँ पे वाटर सबमर्जेंस हो जाता है, वाटर लॉगिंग हो जाती है, फ्लड वहाँ पे आ जाता है। कभी क्या आता है, बहुत ज़्यादा ड्रॉट हो जाता है तो वहाँ सूखे बह जाती हैं। तो आप देखोगे मानसून अनसर्टेन है, किसकी वजह से? क्लाइमेट चेंज की वजह से। तो यहाँ पे क्लाइमेट चेंज एक रिस्पॉन्सिबल है, मानसून का अनसर्टेन हो रहा एक क्लाइमेट चेंज से ही होता है, तो वो रिस्पॉन्सिबल है यहाँ पे फ्लड आने का इंडिया में। यहाँ पे लो लाइंग एरिया जैसे मान लो केरला में बहुत भयंकर फ्लड आया था पिछले साल, वैसे ही हर साल जैसे बिहार में कोसी नदी के किनारे या गंगा रीजन के किनारे, ब्रह्मपुत्रा आसाम में बहुत ज़्यादा फ्लड आते हैं। और मेन रिस्पॉन्सिबल होते हैं यहाँ पे मानसून का बारिश होना, यानी कि एक स्मॉल ड्यूरेशन में कुछ ही यानी एक दो दिन में बहुत ज़्यादा बारिश होना यहाँ पे क्या होती है, फ्लड आने का एक कारण होता है। तो पहला रीजन क्या है, क्लाइमेट चेंज, और उसकी वजह से मानसून का अनसर्टेन होगा। दूसरा देखो क्लाइमेट चेंज की वजह से साइक्लोनिक एक्टिविटी भी बहुत ज़्यादा होती है। देखो क्लाइमेट चेंज होंगी तो क्या होंगी, एटमॉस्फेयर बहुत ज़्यादा गर्म होगा और उससे ओशियन भी गर्म होंगे। देखो ओशियन के टेम्परेचर में यदि बहुत ज़्यादा वार्मिंग होगी तो साइक्लोनिक एक्टिविटी बहुत ज़्यादा होने लगी। यहाँ पे देखो बे ऑफ बंगाल में बहुत ज़्यादा साइक्लोनिक एक्टिविटीज होती है, उसके थ्रू अब देखो कोस्टल एरिया, जो इंडिया के कोस्टल एरिया हैं ईस्ट साइड में, वहाँ पे आप तमिलनाडु से लेकर आप वेस्ट बंगाल तक यहाँ पे बहुत ज़्यादा बारिश होने की संभावना होती है। तो क्या है, वहाँ पे फ्लड प्रोन एरिया वहाँ पे हो जाते हैं, तो उसकी वजह से एक साइक्लोनिक एक्टिविटी की वजह से भी फ्लड आते हैं इंडिया में। इसके अलावा दोस्तों, इसके अलावा क्या होती है कि मान लो रिवर है, रिवर एक क्या है, नेचुरल वाटर वेज है, उसके थोड़ा क्या होती है कि जो बारिश के पानी होती है वो समुद्र में जाती है। तो रिवर के फ्लड एरिया, जैसे एक रिवर हो गया, रिवर के बोथ साइड एक फ्लड एरिया होती है, ठीक है, ये मान लो मेन रिवर हो गया, इसके बोथ साइड फ्लड एरिया हो गया, फ्लड एरिया में इंक्रोचमेंट होगा। आजकल क्या होता है गाँव में यहाँ पे कुछ पैडी के कल्टीवेशन के लिए यहाँ पे फील्ड बना लेते हैं और शहरों में यहाँ पे मकान वगैरह बना लेते हैं, तो इंक्रोचमेंट हो रहा है फ्लड एरिया का। देखो फ्लड एरिया इंक्रोचमेंट होगा तो यहाँ पे रिवर की चैनल क्या होंगी, जो विड्थ होगी वो धीमे धीमे कम होती जाएगी और इसके जो पानी होंगी वो पानी कहाँ, मान लो यहाँ पे विड्थ कम हो जाएगी तो पानी तो ओवरफ्लो होगी ना, ओवरफ्लो होने से यहाँ पे क्या होती है कि वाटर लॉगिंग हो जाती है, फ्लड आ जाता है। तो इंक्रोचमेंट होती है फ्लड एरिया में रिवर्स का या किसी, किसी भी ड्रेनेज चैनल का, उसके वजह से फ्लड आते हैं।
इसके अलावा आप देखोगे दोस्तों कि हिली एरिया में अनसाइंटिफिक माइनिंग होती है या मान लो डिफॉरेस्टेशन होता है हिली एरिया में। देखो हिली एरिया में यदि अनसाइंटिफिक माइनिंग होंगी तो वहाँ पे इरोजन बढ़ जाएगा। देखो सबसे पहले है कि माइनिंग की वजह से इरोजन बढ़ता है और उसके अलावा डिफॉरेस्टेशन हो रहा है उसके वजह से इरोजन बढ़ता है। देखो हिली एरिया में इरोजन होगा तो जो वहाँ से जो सिल्ट होगी, बालू होंगी, वो क्या होंगी, रिवर चैनल या रिवर बेड में जाके जमा हो जाएंगी। अब रिवर बेड का देखो डेप्थ कम हो जाएगा, ठीक है, डेप्थ कम हो जाएगा। डेप्थ कम होने से क्या होंगी कि पानी उसमें कम इकट्ठा होगा, कम इकट्ठा होगा तो ओवरफ्लो ज़्यादा होंगी। तो ओवरफ्लो होने से जो सराउंडिंग एरिया है रिवर का, उससे क्या होता है वहाँ पर फ्लड आ जाता है। तो रिवर चैनल में पहला तो इंक्रोचमेंट की वजह से विड्थ कम हो जाती है, विड्थ कम होने से ओवरफ्लो होता है और फ्लड आता है। फिर देखो इरोजन की वजह से डेप्थ कम हो जाती है रिवर चैनल का, उसकी वजह से ओवरफ्लो होता है रिवर में और फिर हमारा फ्लड आता है। तो ये सारे रीजन रिस्पॉन्सिबल हैं। इसके अलावा आप देखोगे अर्बन फ्लड एक नया कॉन्सेप्ट है। अर्बन एरिया में जैसे चेन्नई में और मुंबई में बाढ़ आती है, क्योंकि वहाँ पे ड्रेनेज जो सिस्टम है वो चोक हो जाती है, क्योंकि सॉलिड वेस्ट जो मैनेजमेंट होती है वो प्रॉपर होते नहीं है। प्लास्टिक वहाँ पे जाके जमा हो जाते हैं, सॉलिड वेस्ट ड्रेनेज सिस्टम जाके जमा हो जाते हैं, उसको चोक करते हैं, उसके तरह ओवरफ्लो हो जाता है, ओवरफ्लो होने से फ्लड हो जाता है, ठीक है। उसके अलावा आप देखोगे कंस्ट्रक्शन जो होते हैं, कॉलोन जो कॉलोनीज बनते हैं, रोड या रेल, रेलवेज की जो ट्रैक बनती है, वो देखोगे वो नेचुरल जो वाटरवेज होती है उसको बैरियर करती है, यानी कि उसको वहाँ पर रुकावट पैदा करती है। नेचुरल वाटरवेज के यदि रुकावट करोगे तो कहीं ना कहीं तो वाटर तो बहेगी ना, तो उससे क्या होता है ओवरफ्लो हो जाता है और फिर आपका फ्लडिंग हो जाता है, ठीक है। तो रीजन्स में क्या क्या है, पहला तो क्लाइमेट चेंज हम लोग देखें, क्लाइमेट चेंज की वजह से अनसर्टेन मानसून होता है। उसके अलावा देखोगे साइक्लोनिक एक्टिविटीज बढ़ने लगती है क्लाइमेट चेंज से। उसके अलावा आप देखोगे कि अनसाइंटिफिक जो माइनिंग होती है हिली एरिया में, जैसे वेस्टर्न घाट में बहुत ज़्यादा माइनिंग की वजह से केरला में फ्लड आए थे, ठीक है। उससे क्या होती है, इरोजन एक्टिविटी बढ़ जाती है, डिफॉरेस्टेशन होता है, इरोजन एक्टिविटी बढ़ जाती है। जब इरोजन होगा तो सॉइल जाके नदी के रिवर के बेड में बैठेगी, रिवर के बेड में बैठेगी तो रिवर का क्या होगी, जो डेप्थ होगी वो कम हो जाएगा, गहराई क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। जब उथला हो जाएगा तो पानी क्या करेगा, ओवरफ्लो करेगी। इसके अलावा रिवर की विड्थ कम हो जाती है क्योंकि इंक्रोचमेंट होता है उसके फ्लड एरिया का, फ्लड एरिया के इंक्रोचमेंट होगा तो वहाँ पे ओवरफ्लो होंगी, फिर यहाँ पर फ्लड आएगा, ठीक है। इसके अलावा इसके अलावा आप देखोगे तो रिवर में बहुत सारे डैम बना के रखे हैं। अब देखो डैम का मैनेजमेंट होता है, यानी डैम मैनेजर वहाँ पर होता है। डैम मैनेजर क्या करता है कि सबसे पहले डैम को फुल होने तक वेट करता है। देखो बारिश बहुत ज़्यादा हो रही है, वेदर फॉरकास्ट भी हो गए हैं कि बहुत ज़्यादा बारिश होने वाली है, इसके बावजूद भी डैम मैनेजर क्या करता है, पहले वेट करता है कि डैम पूरा फुल हो जाए तब मैं वाटर को डिस्चार्ज करूंगा। अब देखो बारिश हो रही है, डैम पूरा फुल फिल हो गया, फिर भी बारिश होती ही जा रही है, तो बारिश ऑलरेडी होने की वजह से वहाँ पर तो फ्लड जैसे सिचुएशन हो गई है। उसके अलावा आप देखो डैम से डिस्चार्ज करोगे तो और वाटर यहाँ पर बढ़ जाता है। देखो हैवी रेन होने से वहाँ फ्लड जैसा सिचुएशन है, प्लस डिस्चार्ज करोगे डैम से तो और फ्लड जैसी सिचुएशन हो जाएगी, तो इंटेंस वहाँ पे फ्लडिंग हो जाती है डैम के मिस मैनेज मैनेजमेंट की वजह से। तो ये भी एक रीजन रिस्पॉन्सिबल है, ठीक है। तो ये सारे रीजन रिस्पॉन्सिबल हैं फ्लड होने का इंडिया में। फिर आप इम्पैक्ट देखोगे दोस्तों, इम्पैक्ट तो आपको पता ही है कि लाइफ और इकोनॉमी दोनों का लॉस होता है। यहाँ पे जो कैटल होते हैं, ह्यूमन लाइफ होती है, वो दोनों ही प्रभावित होते हैं और उससे जान माल की बहुत ज़्यादा हानि होती है। इसके अलावा आप देखोगे टूरिज्म जो सेक्टर होती है वो बहुत ज़्यादा इफेक्ट होती है। केरला में ही आप देख लो, केरला में फ्लड जो आया था उसकी वजह से टूरिज्म सेक्टर में बहुत ज़्यादा नेगेटिवली इफेक्ट हुआ था। यहाँ तक फॉरेन जो टूरिज्म थे वो भी आना कम हो गए थे, डोमेस्टिक टूरिस्ट तो कम हो ही जाएंगे, ठीक है। इसके अलावा आप देखोगे कि इंफ्रास्ट्रक्चर डैमेज हो जाती है, रोड रोड रेलवेज, एयरपोर्ट जो हैं वो वो डैमेज हो जाते हैं। इसके अलावा आप देखोगे साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम हो जाता है, जो वीमेन हैं या बच्चे हैं उसमें एक ट्रॉमा जैसे सिचुएशन आ जाती है, उनके मेंटली में बैठ जाता है कि बहुत ज़्यादा भयानक जो फ्लड का सिचुएशन होता है वो बैठ जाता है, तो उसके साइकोलॉजिकल एक स्ट्रेस आ जाता है। फिर देखोगे कि वेस्ट मैनेजमेंट वहाँ पे और क्लीननेस की प्रॉब्लम आती है, वहाँ पे बहुत ज़्यादा बोल सकते हो डस्ट या डस्ट नहीं सॉरी, वहाँ पे वेस्ट का बहुत ज़्यादा इकट्ठा हो जाता है, दूर से वेस्ट भी आके फ्लड एरिया में लॉग वाटर लॉगिंग होती है वहाँ पे इकट्ठा हो जाती है, तो उसको क्लीन करना एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम होती है। इसके अलावा आप देखोगे तो इसके अलावा वहाँ पे जो कम्युनिकेबल जो डिसीजें होती हैं जैसे कोलेरा हो गए और आ, और डेंगू हो गए, मलेरिया हो गए, ठीक है, ये सब वहाँ पे फैलने लगते हैं जहाँ पर फ्लड एरिया होती है। तो उसकी वजह से आप देखोगे कि आ, अदर जो आ, अदर जो आउट अदर प्रॉब्लम इकट्ठा होने लगती है। इसके अलावा आप देखोगे कि कैसे कैस्केडिंग इफेक्ट होता है, वहाँ पे देखोगे कि जो प्रेग्नेंट लेडीज़ है फ्लड एरिया में उसको वहाँ पे हॉस्पिटल की सुविधा बाधित हो जाती है, तो उसकी वजह से प्रेग्नेंट लेडी को केयर नहीं मिल पाता है। यदि मान लो कोई ओल्ड है आदमी उसके भी केयर नहीं मिल पाता है, तो ये सारे प्रॉब्लम होने लगती है, हेल्थ की प्रॉब्लम होने लगती है। तो Impact of Flood में आप देख सकते हो क्या क्या इम्पैक्ट होती है। पहले तो लाइफ की भी लॉस होती है, कैटल की लॉस होती है, इकोनॉमी लॉस होती है, इंफ्रास्ट्रक्चर का डैमेज होता है। इसके अलावा आप देखोगे कि आ, कैसे कैस्केडिंग इफेक्ट होता है, उसकी वजह से आ, जो प्रेग्नेंट वुमेन होती है उनका केयर नहीं हो पाता है क्योंकि हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर डैमेज हो जाता है। इसके अलावा आप देखोगे कि साइकोलॉजिकल स्ट्रेस होता है, आ, वहाँ पे ट्रॉमा जैसे सिचुएशन आती है। इसके अलावा देखोगे कि कम्युनिकेबल डिसीज का प्रॉब्लम होती है, डेंगू, मलेरिया, कॉलेरा, ये सब आ जाते हैं। तो ये सारे प्रॉब्लम होती है फ्लड का। अब देख लेते हैं फ्लड के आ, हर साल प्रॉब्लम आता है, रीजन्स भी हम लोग देख लिए, तो उनके क्या कैसे फ्लड को दूर किया जा सकता है। तो दोस्तों फ्लड को दूर करने के लिए एक हैजार्ड जो मैपिंग होती है, hazard mapping की सहायता से हम लोग फ्लड को फ्लड के जो प्रॉब्लम्स हैं उसको आइडेंटिफाई किया जा सकता है और उसके अगेंस्ट में जो सोल्यूशन है उसको अप्लाई किया जा सकता है। तो सबसे पहले देख लेते हैं hazard mapping होती क्या है। जैसा यहाँ नाम से पता है दोस्तों मैपिंग, तो मैप किसको करना है, हैजार्ड का मैपिंग करना है। हैजार्ड में आप देख सकते हो अर्थक्वेक आते हैं, लैंडस्लाइड आते हैं, सुनामीज आते हैं, वोल्केनोज एक्टिविटीज़ भी आती है, ठीक है, फ्लड आते हैं, तो ये सारे हैजार्ड आते हैं। अब देखोगे कि आप यदि आप कंपेयर करोगे फ्लड से तो फ्लड क्या है, फ्लड को ईजिली प्रिडिक्ट किया जा सकता है। फ्लड को ईजिली प्रिडिक्ट किया जाता है कि फ्लड आने वाला है, क्योंकि वेदर जो फॉरकास्ट होता है वो बहुत ही आप देख सकते हो एक्यूरेट अब होने लगा है। आ, एक हफ्ता एक सप्ताह पहले ही या एक दो दिन पहले ही आ, जो फॉरकास्ट होता है वो प्रिडिक्ट कर लिया जाता है कि वहाँ पे हैवी रेनफॉल होने वाला है। तो अदर जो हैजार्ड होते हैं जैसे अर्थक्वेक हो गया या थंडरिंग हो गया या सुनामी हो गया, उसके अलावा आप देखोगे फ्लड को प्रिडिक्ट करना बहुत ईजी हो जाता है। तो मान लो इंडिया की यदि मैप या किसी मान लो केरला या किसी भी जो स्टेट है उसके यहाँ यदि जो वहाँ जहाँ पे फ्लड एरिया है उसको मैपिंग किया जाए, एक मैप की सहायता से उसको आइडेंटिफाई किया जाए कि कहाँ पे फ्लड आने वाले हैं, कहाँ पे फ्लडिंग होती है। तो यदि मैप को मैप की सहायता से उस फ्लड प्रोन एरिया को आइडेंटिफाई किया जाता है तो उसको बोलते हैं Flood Hazard Mapping. ठीक है, तो एक मैप बनाएंगे, मैप में उसको आइडेंटिफाई किए जाएंगे कहाँ पे फ्लड आती है, कहाँ पे इंटेंस फ्लड आती है, बहुत ज़्यादा रिस्की फ्लड आती है, बहुत, बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम फ्लड आती है, उसको भी आइडेंटिफाई करना है, कहाँ पे मीडियम लेवल की फ्लड आती है उसको भी आइडेंटिफाई करना है। ये सब मैप के साथ आइडेंटिफाई करना ही बोलते हैं flood mapping, flood hazard mapping. ठीक है, तो I hope यहाँ पे आपको पता चलेगा hazard mapping मतलब किसी भी मैप में हैजार्ड को आइडेंटिफाई करना, जैसे मान लो लैंडस्लाइड कहाँ कहाँ पे होते हैं उसको आइडेंटिफाई करना, अर्थक्वेक कहाँ पे आ सकते हैं उसको आइडेंटिफाई करना, थंडरिंग कहाँ पर आ सकते हैं उसको आइडेंटिफाई करना, एक सिंपल होएगा hazard mapping. लेकिन फ्लड को मैपिंग के सहायता से उसको आइडेंटिफाई करना, उसको कहलाते हैं Flood Hazard Mapping. देखो इसके लिए क्या-क्या टेक्निक होती है, इसके लिए तो अभी इसरो ने भी एक सैटेलाइट लॉन्च किया है, उसके थ्रू क्या होता है, सैटेलाइट के थ्रू मैपिंग कर सकते हैं कहाँ कहाँ पे फ्लड आते हैं, कहाँ कहाँ पे आ सकते हैं। ठीक है, इसके अलावा जियोग्राफिकल इंफॉर्मेशन सिस्टम का यूज़ किया जा सकता है, जियोग्राफिकल नॉलेज को यूज करके उसके थ्रू हम लोग पता लगा सकते हैं वहाँ फ्लड आने वाली है। जैसे मान लो ऐसा पोजीशन जहाँ पे हिल एरिया, हिल एरिया के आ, इस साइड मान लो वेस्टर्न घाट है, वेस्टर्न घाट के हमें पता है कि वेस्टर्न साइड ज़्यादा बारिश होती है, ईस्टर्न साइड कम बारिश होती है। तो यहाँ पे जियोग्राफिकल इंफॉर्मेशन सिस्टम यानी कि यहाँ पे एक, आ, एक इंफॉर्मेशन सिस्टम है कि हमें यहाँ पे बहुत ज़्यादा बारिश होती है, उसके साथ हम प्रेडिक्ट कर सकते हैं कि यहाँ पे बारिश होने वाली है। ठीक है, इसके अलावा आप देखो ग्राउंड लेवल सर्वे भी की जा सकती है। एक पास्ट जो हिस्ट्री है आ, कि पचास साल पहले भी यहाँ फ्लड आया था, बीस साल पहले भी फ्लड आया था, तो अभी भी आने की संभावना है। तो ये सारे जो सैटेलाइट मैपिंग की सहायता से, जियोग्राफिकल इंफॉर्मेशन सिस्टम की सहायता से और जो ग्राउंड लेवल की सर्वे है उसकी सहायता से यहाँ पे हैजार्ड की मैपिंग की जाती है, Flood Hazard की मैपिंग की जा सकती है। तो ये रहा hazard mapping. अब देखते हैं इसके द्वारा बेनिफिट क्या होते हैं, कैसे कम किया जा सकता है लाइफ और इकोनॉमिक लॉस को। देखो सबसे पहले तो जहाँ पे एक मैप के सहायता से हम पता लगा सकते हैं कि यहाँ पे फ्लड आ सकते हैं, फ्लड प्रोन एरिया है। तो फ्लड प्रोन एरिया में स्पेसिफिक जो लैंड यूज है उसके पैटर्न को चेंज किया जा सकता है। देखो लैंड यूज कैसा होता है, अभी हम लोग डिस्कस किए थे कि रीजन्स ऑफ फ्लड में कि लैंड यूज में यदि मान लो वहाँ पे इंक्रोचमेंट हुआ है फ्लड एरिया, हाँ सॉरी रिवर के एरिया का, तो इंक्रोचमेंट हुआ तो रिवर एरिया के इंक्रोचमेंट हुआ तो लैंड यूज का यहाँ पे चेंज किया जा सकता है। और वहाँ पे लैंड के जो रिवर्स हैं या नेचुरल जो ड्रेनेज सिस्टम है उसको एक अच्छा स्पेस प्रोवाइड किया जाए जिससे कि ऑटोमेटिक फ्लड को वो कंट्रोल कर सके, ठीक है। तो वहाँ पे लैंड यूज जो पैटर्न है उसको चेंज किया जा सकता है। वहाँ पे मान लो आ, जो सिटी का प्लानिंग है, कॉलोनी कॉलोनीज बने हैं, वहाँ पे ड्रेनेज सिस्टम को प्रॉपर स्ट्रेंथन किया जा सकता है। तो इसके सहायता से लैंड यूज के पैटर्न को चेंज किया जा सकता है। इसके अलावा आप देखोगे कि वहाँ पे स्पेशल फ्लड मेजर्स जो टेक्निक है उसको भी यूज किया जा सकता है। जैसे मान लो किसी सिटीज़ में या किसी एरियाज में फ्लड आते हैं तो वहाँ पे स्पॉन्ज जो सिटी का कॉन्सेप्ट है, जो एक चाइनीज कॉन्सेप्ट है स्पॉन्ज सिटी का कॉन्सेप्ट, उसके द्वारा क्या होता है कि वहाँ पे जो आ, सारे रेन वाटर हैं उसको आ, सारे को वहाँ पे यूज कर करते हैं और आ, उसको ग्राउंड वाटर में ले जाते हैं, यानी जो भी रेन वाटर है उसको हार्वेस्ट करके ग्राउंड वाटर में ले जाते हैं। उसके थ्रू क्या होता है, फ्लड को बहुत ज़्यादा मिनिमाइज किया जा सकता है। तो स्पॉन्ज सिटी का कॉन्सेप्ट को भी यूज़ किया जा सकता है। इसके अलावा आप देखोगे कि जहाँ पे फ्लडिंग आती है, यदि मैप द्वारा आइडेंटिफाई किया जाता है, वहाँ पे एक chain of dam, smaller dam बनाया जा सकता है। मान लो नेचुरल एक रिवर है तो उसके द्वारा एक चैन ऑफ डैम छोटा छोटा बनाया जा सकता है और उस डैम को प्रॉपर ढंग से मैनेज करके फ्लड को कंट्रोल किया जा सकता है। मान लो इस एरिया में फ्लड आने वाला है तो ऊपर एरिया में डैम की सहायता से पानी रोक दिया जा दिया जा सकता है, या वेदर फोरकास्टिंग बहुत ही अच्छे से है कि पानी आने वाला है तो पूरा डैम को खाली कर दिया जा सकता है, बाद में पानी भरेगा, तो उसके थ्रू यहाँ पे फ्लड को कंट्रोल किया जा सकता है, ठीक है। तो इसके अलावा आप देखोगे इमरजेंसी रिस्पॉन्स टीम भी बनाई जा सकती है उस एरिया में। मान लो किसी एरिया में पर्टिकुलर एरिया में मैपिंग के साथ हम दर्शा लिए कि यहाँ पे फ्लड आने वाला है, तो वहाँ पे स्पेशल जो रिस्पॉन्स टीम है, इमरजेंसी रिस्पॉन्स टीम, वो भी वहाँ पे बनाए जा सकते हैं डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट्स के सहायता से, जिससे कि फ्लड को फ्लड के जो आउटकम है उसको मिनिमाइज किया जा सकता है। इसके अलावा वहाँ पे जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको रेजिलियंस बनाया जा सकते हैं फ्लड के अकॉर्डिंग। और फिर देखोगे वहाँ पे फ्लड एरिया आते हैं तो मान लो बारिश के सीज़न में पीपल को रीलोकेट किया जा सकता है, पहले ही रीलोकेट कर जाए जिससे कि लाइफ जो प्रॉब्लम है उसको दूर किया जा सकता है, यानी कि लाइफ लॉस ना हो। और ठीक है, तो इस तरह से इंफ्रास्ट्रक्चर को रेजिलियंस बना के और पब्लिक अवेयरनेस फैला के, इमरजेंसी रिस्पांस टीम बना के, फिर स्पेशल जो फ्लड मेजर हैं जैसे स्पॉन्ज सिटी का कॉन्सेप्ट या चैन ऑफ डैम यदि बना दिया जो फ्लड को कंट्रोल करें, और लैंड यूज पैटर्न को भी चेंज करके, ये सारे मेजरमेंट्स लिए जा सकते हैं यदि हमें पता हो कि वहाँ पे फ्लड आती है, यानी कि हैजार्ड यदि मैपिंग क्लियरली डिफाइन हो तो उसके से क्या जो प्रिपेयर्डनेस होती है फ्लड का वो हमें अच्छे से इफेक्टिव ढंग से किए जा सकते हैं, जिससे कि लाइफ और इकोनॉमी दोनों की लॉस को यहाँ पे दूर किया जा सकता है। ठीक है दोस्तों, तो आ, आज के वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। I hope आज हम लोग जो डिस्कस किए हैं फ्लड के बारे में वो आपको अच्छे से समझ में आए होंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching. Please आप कमेंट करके ज़रूर बताना कि वीडियो कैसा लगा। अगेन थैंक यू. मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thank you.